पिछले वीडियो में आपने देखा कि जो सेक्टर 102, 102 ए, 104 और 101 के पास जो अंडरपास है उसका क्या स्टेटस है, उसमें क्या काम चल रहा है। इस वीडियो में आपको आगे लेकर चलूँगा और पैकेज फोर के पास लेकर चलूँगा, जिसमें ये वाला जो आप इंटरसेक्शन देख रहे हैं, ये देखिए ये रेलवे ट्रैक है। इस रेलवे ट्रैक के इस तरफ जो आप सेक्टर देख रहे हैं ये सेक्टर 99 है, यहाँ पे सेक्टर 99 ए है, ये सेक्टर 88 बी है और ये सेक्टर 88 ए है। यहाँ ये जो आप देख रहे हैं ये पटौरी रोड का इंटरसेक्शन है। ये जो आप पूरा सेक्टर देख रहे हैं यहाँ से लेकर ये वाला पूरा सेक्टर, ये सेक्टर 37 डी है। ये जो आप सेक्टर देखेंगे वीडियो में ये सेक्टर 100 है और यहाँ इस जगह 37D के पीछे, ये 37D है, इसके पीछे ये जो आप सेक्टर्स देख रहे हैं ये सेक्टर 37C है। और ये जो आप येलो वाले ब्लॉक्स देख रहे हैं ये मैंने आपको बताया था कि कहाँ कहाँ पे मेट्रो स्टेशन होगा। वो मेट्रो वाले वीडियो में अगर आप देखेंगे जिसमें मैंने आपको अलाइनमेंट बताया था तो उसमें आपको वो डिटेल मिल जाएगा। इस वीडियो में मैं आपको एग्जैक्टली इस Rail Over Bridge के ऊपर लेकर चलूँगा और यहाँ पे जो एलिवेटेड रास्ते का काम चल रहा है उसका क्या स्टेटस है वो आपको डिटेल में बताने वाला हूँ। मैंने आपको आज से कुछ महीने पहले जब वीडियो बनाया था इस एरिया का, डाउन टाइम से भी पहले, तो मैंने आपको बताया था कि इसमें मिड जुलाई तक आप मान कर चलिए कि ये जो रास्ता है इसका पूरा काम कंप्लीट हो जाएगा। फंक्शनल मतलब functional as in black top black top करके सब कुछ फिनिश कर दिया जाएगा। तो आज हम उस डेट से एटलीस्ट 25 दिन दूर हैं। तो आज की डेट में यहाँ पे क्या सिनेरियो है, कितना काम हो गया है, कितना काम बचा हुआ है, वो सब कुछ इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है जिसमें 6000 से भी ज़्यादा लोगों ने ज्वाइन कर लिया है, आप चाहें तो उस व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में मैं इसका लिंक डाल दूंगा और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक डाल दूंगा। लिंक पे क्लिक करते ही आप ज्वाइन कर सकते हैं। दो ग्रुप्स हैं, अगर आप ग्रुप वन का पार्ट ऑलरेडी हैं तो ग्रुप टू ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है। ग्रुप वन कम्प्लीटली फुल हो चुका है, इसलिए मैंने ग्रुप टू को शुरू किया था। तो अगर आप ग्रुप वन के पार्ट में हैं तो आपको ग्रुप टू ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि दोनों में मैं एक ही तरीके के कंटेंट भेजता हूँ। अगर आप दोनों ग्रुप ज्वाइन कर लेंगे तो आपको एक ही कंटेंट दो बार आएगा। तो नीचे मैं लिंक डाल दूंगा, आप ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। आपका जो नंबर है इस ग्रुप में वो किसी और को नहीं दिखेगा, तो आपके पास कोई भी अनवांटेड कॉल या अनवांटेड मैसेजेस किसी दूसरे की तरफ से कभी भी नहीं आएंगे। आप सबने मुझे मेरे रियल एस्टेट बिजनेस में पूरी तरह से सपोर्ट किया है। इस वीडियो के माध्यम से मैं उन सारे व्यूअर्स, सब्सक्राइबर्स का, यहाँ के रेसिडेंट्स का, यहाँ के इन्वेस्टर्स का, मेरे वेल विशर्स का, सारे चैनल पार्टनर्स का जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं और जो अब तक नहीं जुड़े हैं, उन सबको thank you कहना चाहूँगा कि उन्होंने मेरे काम करने के तरीके पे, मेरी काबिलियत पे और मेरे मार्केट रिसर्च पे पूरा भरोसा जताया है और मुझे अपने सपनों का घर चुनने के लिए या फिर कमर्शियल प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने के लिए माध्यम बनाया है। मेरी हमेशा से ये कोशिश रहती है कि वैसी सारी जानकारी जो मैं सोशल मीडिया पे या पब्लिकली नहीं बोल पाता हूँ कई बार, वैसी सारी जानकारी मैं उन होम बायर्स या इन्वेस्टर्स के साथ शेयर करता हूँ जो मुझसे मिलने पर्सनली मेरे ऑफिस आते हैं। ये कुछ ऐसी जानकारी है जो आपको किसी भी गलत प्रोजेक्ट में चाहे वो रेसिडेंशियल हो या कमर्शियल, निवेश करने से बचाएगा। क्योंकि अब मैं भी रियल स्टेट रिसर्च, ट्रांजैक्शन और कंसल्टेंसी में हूँ। ठीक इसी तरीके से जैसे आपने मुझे बहुत सारे रेफरेंसेस दिए हैं और मैं आपकी उम्मीदों पे खरा उतरा हूँ, ठीक इसी तरीके से आगे भी सपोर्ट करते रहिएगा। मैं फ्यूचर में भी आपकी सारी उम्मीदों पे खरा ही उतरूंगा। इस पूरे एरिया का मुझे चप्पा चप्पा पता है। यहाँ के जितने भी कमर्शियल और रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट्स हैं, मुझे उनके इन एंड आउट पता है। उनके एक एक पॉजिटिव, उनके सारे नेगेटिव्स भी मुझे पता है, जो आपको कोई और नहीं बताएगा। अगर आप भी यहाँ इन्वेस्ट करने का सोच रहे हैं या घर लेना चाहते हैं तो आप भी मुझे मेरे ऑफिस आकर मिल सकते हैं। नीचे मेरा डायरेक्ट नंबर दिया हुआ है। मैं और मेरी पूरी टीम आपको एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेने में सपोर्ट करेंगे। कुछ भी खरीदने से पहले मुझसे मिलिएगा ज़रूर। मैं आपको किसी भी गलत प्रोजेक्ट में निवेश करने से बचा सकता हूँ। मुझे बहुत सारे रियल स्टेट के लोग भी मिलते हैं जो कि अच्छे और साफ नीयत के साथ काम करना चाहते हैं, लेकिन उन्हें सही प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा है। मेरे मन में उन अच्छे काम करने वालों के लिए रिस्पेक्ट है। जो रियल स्टेट को लॉन्ग टर्म विजन के साथ अपना करियर बनाना चाहते हैं, उनके लिए मेरे पास एक राइट प्लेटफॉर्म है। आप आइए और मुझसे मिलिए। आइए वीडियो देखते हैं।
अब यहाँ पे अगर आपको दिखाऊं तो ये जो रास्ता है बीचों बीच, इसमें ट्रैफिक मूवमेंट आपको दिख रहा है। देखिए ये जो बीच वाला रास्ता है, ये जो बाइक जा रही है, ये अगर आप दिल्ली से गुड़गांव की तरफ जा रहे हैं तो इस रास्ते से जाएंगे लेफ्ट वाले से, और राइट वाले जो है अगर आप गुड़गांव की तरफ से दिल्ली की तरफ जा रहे हैं तो वहाँ से जाएंगे। पहले मैं आपको सेक्टर 99 के पास वाला हिस्सा दिखा देता हूँ पूरा। इसमें देखिए जो एक्सट्रीम राइट हैंड साइड वाला जो पूरा लेन है वो थ्री लेन का है। उसके बाद बीच वाला जो है ये मेन कैरेजवे होगा, ये दो लेन का होगा। और इसके बाद ये जो आपको सामने आती हुई अपनी तरफ ट्रक दिख रही है, ट्रैक्टर, ये जो ट्रैक्टर दिख रहा है आपको सामने आते हुए, ये तीन लेन का है। तो टोटल एक तरफ में थ्री लेन और थ्री सिक्स सेवन एट, यानी इस तरफ भी एट लेन्स हो गए और दूसरे तरफ भी एट लेन्स हो गए। यानी जो एलिवेटेड रास्ता टोटल ये बना है, ये टोटल अब हो जाएगा सिक्सटीन लेन का, जिसमें से जो बीच वाला हिस्सा है, ये जो बीच वाले आपको तीन तीन लेन दिख रहे हैं, ये जीएमडीए ने बनाया था 2017 में यशपाल यादव सर के अंडर। उस टाइम हुडा हुआ करता था, हुडा के एडमिन थे यशपाल यादव सर, मैं उनका नाम बार बार लेता हूँ और उनका इस वीडियो में भी थैंक यू कहूँगा कि उनके वजह से ही dwarka expressway का ये मूवमेंट शुरू हुआ था। उन्होंने बहुत हेल्प किया था और बहुत सपोर्ट किया था। तो ये वाला जो आप रास्ता देख रहे हैं ये उस टाइम बना था 2017 के आसपास। जो ये ब्लैक टॉप हुआ वाला रास्ता है ये पूरा एनएचआई बना रही है। इसमें ये पूरा हिस्सा यहाँ से लेकर, अगर मैं आपको इस तरफ दिखाऊं घूम कर, देखिए यहाँ से आगे तक ये पूरा हिस्सा ब्लैक टॉप हो चुका है। और यहाँ से आगे अगर आपको जूम करके दिखाऊं तो आपको एक फुट ओवर ब्रिज भी दिखेगा। जहाँ फुट ओवर ब्रिज है वहाँ पे पैकेज फोर ख़त्म हो जाता है और वहीं से फिर पैकेज थ्री शुरू हो जाता है। तो देखिए ये पूरा हिस्सा यहाँ पे ब्लैक टॉप हो चुका है। और ठीक इसी तरीके मैं आपको दूसरे तरफ का भी दिखाऊंगा। ये वापस सेक्टर हंड्रेड, सेक्टर थर्टी सेवन D, अब यहाँ से मैं आपको आगे लेकर चलता हूँ। ये देखिए रेलवे ट्रैक के ऊपर का भी ये जो काम है सारा हो चुका है, इसको सिर्फ ब्लैक टॉप करना है। देखिए सारा काम यहाँ पे कंप्लीटेड है। बारिश की वजह से यहाँ पे ब्लैक टॉप नहीं हुआ है। ये भी आप मान के चलिए कि नेक्स्ट टू वीक्स के अंदर अंदर ये पूरा हिस्सा भी ब्लैक टॉप हो जाएगा। जिस हिस्से में अभी ब्लैक टॉप हो चुका है, जैसे आगे वाला जो आप हिस्सा देख रहे हैं जिसमें ब्लैक टॉप हो गया है, उसमें एक्सपेंशन जॉइंट को अभी ज्वाइन नहीं किया गया है। एक्सपेंशन जॉइंट को वहाँ पे ज्वाइन करना बचा हुआ है। ये जैसे आप रेलवे ट्रैक को क्रॉस करके आगे जाते हैं तो ये वाला जो हिस्सा आपको दिख रहा है ये सेक्टर 88 बी आ जाता है। यहाँ पे जो आपको हाई राइज अपार्टमेंट्स दिख रहे हैं इसमें से कुछ रेडी टू मूव इन है और कुछ अंडर कंस्ट्रक्शन है। लेफ्ट हैंड साइड में जो आपको सारा दिख रहा है ये सेक्टर 37D है यहाँ पे। तो यहाँ आप आगे देखें तो नीचे का रास्ता भी जो है ब्लैक टॉप होने के बाद उसकी लेन मार्किंग भी कर दी गई है, देखिए। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो रास्ते के बीच में आपको इस पॉइंट में देखिए स्क्रीन के बीचों बीच यहाँ पे देखिए एक्सपेंशन जॉइंट का काम इस तरफ भी हो चुका है, लेकिन जिस रास्ते से जिस तरफ से मैंने शुरू किया था वहाँ पे अभी एक्सपेंशन जॉइंट का काम नहीं हुआ है पूरा। देखिए यहाँ पे भी एक्सपेंशन जॉइंट का काम हो चुका है। ये वाला जो आप हिस्सा देख रहे हैं ये पूरा कास्टिंग यार्ड हुआ करता था एल एन टी का, जिसको डिसमेंटल किया जा रहा है। ये पैकेज फोर का कास्टिंग यार्ड था यहाँ पे। अब मैं इसी तरीके से आपको ये वाला साइड दिखाता हूँ, आगे जाकर मैं इसको टर्न करूँगा। देखिए आगे पूरा स्लोप जो है रैंप का वो नीचे तक पूरा बन चुका है और मेन रास्ते से कनेक्ट हो गया है। एक्सट्रीम राइट साइड में अगर आप देखेंगे तो ये रास्ता जो आपको दिख रहा है जहाँ से गाड़ियाँ आना जाना कर रही है, ये भी ब्लैक टॉप हो चुका है, बट अभी धूल मिट्टी है वो पूरा साफ भी होना है। अब ये वाला अगर आप पोर्शन देखें तो देखिए ये रास्ता भी पूरा ब्लैक टॉप कर दिया गया है, लेन मार्किंग भी कर दी गई है कहीं कहीं पे, हर जगह लेन मार्किंग अभी नहीं हुई है और कहीं कहीं पे आपको एक्सपेंशन जॉइंट का काम होता हुआ दिखेगा इसमें। देखिए पहले क्या होता था अक्सर कि जब आप दिल्ली की तरफ से आते थे और इस रास्ते को क्रॉस करके आपको 37D की तरफ जाना पड़ता था, तो ये जो सेंटर पॉइंट आपको स्क्रीन का दिख रहा है वहाँ से पब्लिक जो है फ्लाईओवर से उतरने के बाद गलत डायरेक्शन में यू टर्न लेती थी, रॉन्ग डायरेक्शन में, और फिर वो सेक्टर 37D की तरफ चल जाती थी। अब ऐसा नहीं होगा, अब यहाँ से आपको स्ट्रेट ही जाना पड़ेगा। पटौदी रोड वाला जो इंटरसेक्शन है, पुराना वाला जो पटौदी रोड का अलाइनमेंट है, उसका जो Dwarka Expressway के साथ इंटरसेक्शन है, उस इंटरसेक्शन से आपको यू टर्न लेना पड़ेगा। फिर आपको इस रोड में जहाँ पे ये बड़ी वाली ट्रक खड़ी हुई है नीचे, ये देखिए ये वाली जो पीली वाली ट्रक खड़ी हुई है, यहाँ पे आना पड़ेगा। यहाँ पे आने के बाद यहाँ से स्ट्रेट आप जाएंगे, फ्लाईओवर के नीचे से आप टर्न लेंगे और टर्न लेने के बाद बिल्कुल ये वाला हिस्सा देखिए, स्क्रीन के बीचों बीच देखिएगा, देखिए यहाँ से आप टर्न लेकर आएंगे और यहाँ से आप एंटर करेंगे और यहाँ से आप फिर सेक्टर 37 डी के तरफ अंदर की तरफ जाएंगे। तो ये आपका रास्ता होगा। अब आप रॉन्ग टर्न लेकर नहीं आ पाएंगे क्योंकि ट्रैफिक मूवमेंट बहुत हैवी होगा। और अगर आपको 37 डी से वापस निकलना है बाहर तो यहाँ आप देखिए ये वाला रास्ता, इस टर्न से आप मुड़ेंगे, मुड़कर आगे आएंगे यहाँ पे, और देखिए ये आपको आगे जाकर ये वाला जो आप पोर्शन देख रहे हैं यहाँ से आपके लिए एग्जिट पॉइंट होगा इस पॉइंट से, और यहाँ से फिर आप आगे जा पाएंगे। लेकिन अगर आप ये सामने जो मॉल देख रहे हैं इसमें अगर आप जाना चाहते हैं और आप दिल्ली की तरफ से आ रहे हैं तो आप नहीं जा पाएंगे। अगर आप सेक्टर 37 डी की तरफ से जाना चाह रहे हैं तो डेफिनेटली इस मॉल पे जा सकते हैं। अब यहाँ पे मैं टर्न करता हूँ, दिल्ली की तरफ मूव करता हूँ ड्रोन को, और पहले ड्रोन पीछे ले जाता हूँ कि आपको क्लियरली नज़र आए। देखिए यहाँ पे अब आपको क्लियरली नज़र आ रहा होगा। देखिए इसी रास्ते में अगर आप आगे जाएंगे तो आगे मैं आपको खड़ा हुआ मिलूंगा इस वीडियो में। तो मैं वही आपको दिखाता हूँ कि इधर वाला रास्ता जो है ये भी ब्लैक टॉप हो चुका है पूरा। यहाँ पे अभी स्ट्रीट लाइट्स के खंभे कहीं कहीं पे आपको दिखेंगे कि लग गए और उसमें इवन एलईडी जो लाइट्स हैं उनको भी लगा दिया गया है। लेकिन जो एक्सट्रीम राइट में स्ट्रीट लाइट्स लगने हैं वो अभी नहीं लगा है। इस स्ट्रीट लाइट्स के खंभों को आप देखेंगे तो इसमें दो लाइट है दोनों तरफ के रोड में लाइट जलाने के लिए। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे आगे आपको एक्सपेंशन जॉइंट का भी काम होता हुआ दिखेगा और यहाँ पे लेन मार्किंग भी हो गई है। राइट वाले पे देखिए तो जो एक्सट्रीम राइट वाला है वो तीन लेन का है और जो लेफ्ट वाला आपको लेन दिख रहा है, मतलब जहाँ पे ट्रैफिक मूवमेंट है और एक्सट्रीम राइट वाला के बीच में जो है वो दो लेन का है। और इसमें सिर्फ ये वाला पोर्शन आप जो देखेंगे, सिर्फ इस वाले पोर्शन में अभी ब्लैक टॉप नहीं हुआ है। इसमें एक इसमें एक और क्रैश बैरियर वाले जो दीवार होते हैं, अभी आपको दिखाता हूँ मैं वो भी। देखिए ये जो दीवार है यहाँ पे इस पोर्शन में, इसका काम यहाँ पे बचा हुआ है। मैं आगे भी आपको ले जाकर दिखाता हूँ। ये काम होते ही फिर इसमें ब्लैक टॉप हो जाएगा। तो ये मानकर चलिए कि 15 जुलाई के आसपास ये सारा काम यहाँ पे कंप्लीट हो जाना है। ये नीचे रेलवे ट्रैक आपको दिख जाएगा। तो ये जो पूरा हिस्सा आप देख रहे हैं इस पूरे हिस्से में जो ब्लैक टॉप का काम है ये 15 जुलाई तक ऑलमोस्ट कंप्लीट हो जाएगा। मतलब 15 जुलाई तो मैं बफर लेके बोल रहा हूँ, हो सकता है उससे पहले ही हो जाए कंप्लीट। और यहाँ अगर आपको दिखाऊँ मैं इस जगह पे, तो देखिए हमारे ही मैन, स्पाइडरमैन, सुपरमैन जो है यहाँ पे जो क्रैश बैरियर के वॉल्स हैं उसको बना रहे हैं सेक्टर 37D की तरफ। जो क्रैश बैरियर के वॉल्स हैं वो सेक्टर 99 की तरफ ऑलमोस्ट पूरा कंप्लीट हो चुका है। जो पोर्शन बचा हुआ है वो सिर्फ यही वाला पोर्शन बचा हुआ है, ये वाला हिस्सा। और अगर मैं आपको यहाँ पे नीचे दिखाऊं तो नीचे की तरफ सरफेस रोड होगा। तो अगर आप दिल्ली की तरफ से आ रहे हैं तो इस सरफेस रोड से आप नीचे से आएंगे, देखिए दिल्ली की तरफ से आ रहे हैं, यहाँ से टर्न लेंगे और टर्न लेके सेक्टर 99 की तरफ आप जा सकते हैं। तो ये आपके लिए एक तरीके से यू टर्न लेने वाला रास्ता हो गया, जैसे ये गाड़ी जा रही है।
मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। और जैसा कि मैं हमेशा कहता हूँ, जब तक जोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। जय हिंद, जय भारत।